नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। हरियाणा में जाट आंदोलन की जांच रिपोर्ट में सनसनीखेज खुलासा। आंदोलन के दौरान जाट पुलिसकर्मियों के विद्रोह करने का दावा। सरकार के आदेश मानने से कर दिया इनकार। Murthal Gangrape केस के चश्मदीद Bobby Joshi पर जानलेवा हमला। मामले की जांच कर रही एसआईटी से की लिखित शिकायत। पहले से ही मिल रही थी धमकी। नीतीश के संग मुक्तक भारत के नारे पर बीजेपी का पलटवार। कहा, एक बार शाखा में जाओ, सॉफ्टवेयर ठीक हो जाएगा। छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले में आईईडी ब्लास्ट में तीन जवान घायल। चिंता गुफा के पास सीआरपीएफ के जवानों पर नक्सलियों ने किया था हमला। और कश्मीर घाटी में नियंत्रण में आए हालात। इंटरनेट और मोबाइल फोन सेवा बहाल। तेजी से सामान्य हो रहा है आम जनजीवन। Murthal Gangrape केस के चश्मदीद Bobby Joshi पर देर रात जानलेवा हमला हुआ है। उन्होंने मामले की जांच कर रही एसआईटी से इसकी लिखित शिकायत की है। कुछ दिन पहले ही Bobby Joshi को जान से मारने की धमकी मिली थी। बॉबी ने बताया था कि उन्हें एक फोन आया जिसमें किसी ने कहा कि तुम कुछ ज्यादा बोल रहे हो, हम तुम्हें देख लेंगे। धमकी मिलने के बाद बॉबी ने हरियाणा सरकार से मदद की गुहार लगाते हुए कहा था कि उन्हें सुरक्षा मुहैया कराई जाए। Bobby Joshi ने इस कॉल की शिकायत हरियाणा के आईजी को भी की थी। हरियाणा में फरवरी में जाट आंदोलन के दौरान हिंसा को लेकर गठित कमेटी की जांच के दौरान कई चौंकाने वाले बयान दर्ज किए गए हैं। इसमें सामने आया है हिंसा के दौरान कई पुलिसकर्मियों ने विद्रोह कर दिया था। उन्होंने ऊपर से मिले आदेशों को भी मानने से इनकार कर दिया था। इनमें से ज्यादातर पुलिसकर्मी जाट समुदाय से थे और इनकी संख्या सैकड़ों में थी। रोहतक और झज्जर में इस तरह की ज्यादातर घटनाएं हुई। प्रत्येक जिले में औसतन 60-70 पुलिसकर्मियों ने अपने पद की जिम्मेदारियों को छोड़ा। इस दौरान भीड़ ने कई दुकानों और घरों को जला दिया। पैनल की रिपोर्ट में सबसे चिंताजनक तथ्य ये सामने आए कि 19 फरवरी को हिंसा के भड़कने के बाद जाट समुदाय से जुड़े पुलिस अधिकारियों ने अपने पद और दफ्तर छोड़ दिए। कश्मीर घाटी में हालात तेजी से सामान्य हो रहे हैं। इस बीच घाटी में इंटरनेट और मोबाइल सेवा को फिर से बहाल कर दिया गया है। हंदवाड़ा में प्रदर्शन के दौरान सेना की गोली से हुई तीन लोगों की मौत के बाद से हिंसा भड़क गई थी। जिन लोगों की मौत हुई थी वो नाबालिग लड़की के साथ कथित तौर से सेना के एक जवान द्वारा छेड़खानी किए जाने के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। हालांकि बाद में उस नाबालिग लड़की ने सेना के जवान द्वारा छेड़खानी किए जाने के आरोप को गलत बताया था। इस घटना की वजह से शुरू हुए हिंसक विरोध प्रदर्शनों में कुल पांच लोग मारे गए हैं।
देश को संघ मुक्त करने के नीतीश कुमार के आह्वान पर पलटवार करते हुए बीजेपी ने कहा कि आरएसएस के आलोचकों को कम से कम एक बार उसकी शाखा में भाग लेना चाहिए ताकि उनकी गलत धारणाएं मिट सके। पार्टी ने रविवार को स्पष्ट किया कि उसका मुकाबला करने के लिए एक संयुक्त मोर्चा बनाने के प्रयासों से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। पार्टी ने कहा कि मोदी सरकार को देश के विकास एवं गरीबों के लिए काम करने से रोकने के ऐसे प्रयास सफल नहीं होंगे। बीजेपी प्रवक्ता श्रीकांत शर्मा ने बिहार की नीतीश सरकार पर तीखा हमला बोलते हुए कहा कि राज्य में जंगल राज के दिन फिर से लौट आए हैं। शर्मा ने कहा कि शाखा में जाने से ही नीतीश के सॉफ्टवेयर की तकनीकी खामियां दूर हो सकेंगी। इक्वाडोर में आए भूकंप में मृतक संख्या बढ़कर 246 हो गई है। भूकंप के बाद से बचाव अभियान जारी है ताकि जीवित बचे लोगों को बाहर निकाला जा सके। भूकंप के कारण कई कैदी भी जेल से भागने में सफल हो गए। शनिवार रात को आए सात दशमलव आठ तीव्रता के भूकंप के कारण करीब 2500 लोग घायल हो गए। इस भूकंप में कई इमारतें ढह गई। शनिवार रात को एक मिनट तक आया भूकंप इतना तीव्र था कि यहाँ पिछले 40 वर्षों में इतना भीषण भूकंप नहीं आया है। भूकंप के कारण कई इमारतें ढह गई, विद्युत लाइनें टूट गई और घबराए हुए निवासी अपने अपने घरों से बाहर की ओर भागे। गुजरात के मेहसाणा में पाटीदार आरक्षण आंदोलन की वजह से भड़की हिंसा के बाद लगाया गया कर्फ्यू आज सुबह छह बजे के बाद हटा लिया गया है। हालांकि एहतियात के तौर पर सूरत और मेहसाणा में अभी भी धारा 144 लागू है। राज्य के मुख्यमंत्री आनंदीबेन पटेल ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। इस बीच अफवाहें फैलने से रोकने के लिए कई इलाकों में इंटरनेट और मोबाइल फोन सेवा पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने गुजरात सरकार को शांति बनाए रखने के लिए जरूरी मदद का भरोसा भी दिया है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज दो देशों के दौरे के दूसरे चरण में रविवार रात रूस पहुंच गई। सुषमा इस दौरान रूस, भारत और चीन के विदेश मंत्रियों की वार्षिक बैठक में हिस्सा लेंगी। आरआईसी की बैठक में शिरकत करने के अलावा सुषमा मॉस्को में अपनी रूसी समकक्ष से भी मुलाकात कर सकती है। आरआईसी के इतर सुषमा अपने चीनी समकक्ष वांग यी से भी मुलाकात कर सकती है, जिस दौरान वो जैश ए मोहम्मद के प्रमुख मसूद अजहर को संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रतिबंधित करवाने के भारत के प्रयास को चीन की तरफ से रोके जाने के मुद्दे को उठा सकती है। ओडिशा के देवगढ़ जिले में एक ओपेरा ग्रुप के कलाकारों को लेकर जा रही बस के रविवार शाम गहरे खड्डे में गिर गई। इस दर्दनाक हादसे में कम से कम 25 लोगों की मौत हो गई और 11 अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस ने बताया कि महिलाओं और बच्चों समेत करीब 40 लोगों को लेकर ये बस देवगढ़ से बारगढ़ के रेमटा को लौट रही थी कि ये पहाड़ी इलाके तेलियाबानी गाइलो घाट पर 250 फुट से अधिक गहरे खड्डे में जा गिरी। पुलिस के मुताबिक ड्राइवर द्वारा एक तीखा मोड़ काटने के चलते ये हादसा हुआ। जेएनयू छात्र संघ के अध्यक्ष कन्हैया कुमार और उमर खालिद को जान से मारने की धमकी देने के सिलसिले में पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है।
आईएसबीटी से जेएनयू जा रही एक बस में गोलियों से भरा हुआ पिस्तौल और एक पत्र मिला, जिसमें ये धमकी दी गई थी। पुलिस ने बताया कि कल रात से चल रहे अभियान के तहत दो लोगों को दिल्ली से गिरफ्तार किया गया है। उनकी पहचान सुलभ और सौरभ के रूप में हुई है। दोनों को अदालत में पेश किया गया है, जिसने उन्हें दो दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया। पुलिस ने बताया कि सौरभ उत्तर प्रदेश नवनिर्माण सेना के प्रमुख अमित जानी का छोटा भाई है, जिसने कथित रूप से कन्हैया और उमर को धमकी भरा पत्र लिखा था। चुनाव आयोग पश्चिम बंगाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चुनावी भाषण की सीडी की जांच करेगा, जहां आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करने के लिए उन्होंने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आलोचना की थी। पश्चिम बंगाल के मुख्य चुनाव अधिकारी ने कहा कि हम वीडियो की सीडी को चुनाव आयोग के पास भेजेंगे, वो देखेंगे कि क्या करना है। मोदी ने कहा था, या तो तृणमूल कांग्रेस या इसके वकील या खुद ममता जी को जवाब देना चाहिए था, लेकिन अगर ये सच है कि मुख्य सचिव ने जवाब दिया है तो ये आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है और सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग है। बिल्डरों की मनमानी पर केंद्र सरकार सख्ती का हथौड़ा चलाएगी। केंद्रीय शहरी विकास मंत्री वेंकैया नायडू ने रविवार को कहा कि आम्रपाली ग्रुप समेत सभी रियल एस्टेट डेवलपर कंपनियों को तय वक्त पर अपना प्रोजेक्ट पूरा करना होगा। उन्होंने बिल्डरों से भी तय वक्त पर ग्राहकों से किया वादा पूरा करने की अपील भी की। उन्होंने कहा कि बिल्डरों की वादा खिलाफी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बिल्डरों को तय वक्त का पालन करना होगा, उन्हें अपना वादा पूरा करना होगा। ऐसे मामलों पर लगाम के लिए ही केंद्र सरकार ने रियल एस्टेट बिल लगाया है। दिल्ली में ऑड इवन योजना की असली परीक्षा आज हो रही है, क्योंकि पिछले दिनों छुट्टियां होने के कारण इस योजना का ज्यादा असर नहीं हुआ था। उधर दिल्ली सरकार ने इस मुहिम के अगले चरण में दोपहिया वाहनों को भी शामिल करने पर विचार कर रही है। आम आदमी पार्टी सरकार योजना को स्थायी तौर पर लागू करने के साथ ही दोपहिया वाहनों को भी इसके दायरे में लाने पर गंभीरता से विचार कर रही है। दिल्ली के परिवहन मंत्री के मुताबिक अगले महीने से दो हफ्तों के लिए ऑड इवन योजना को स्थायी करने पर विचार किया जा रहा है। इन दो हफ्तों में मिले फीडबैक के बाद इस और कदम बढ़ाया जाएगा। दिल्ली ऑटो रिक्शा संघ और दिल्ली प्रदेश टैक्सी यूनियनों ने सोमवार के लिए घोषित की गई हड़ताल वापस ले ली है। उनकी मांगे पूरी करने के लिए दिल्ली सरकार के लिखित आश्वासन के बाद यूनियनों ने ये फैसला रविवार रात को किया। राष्ट्रीय राजधानी में ऑटो रिक्शा और टैक्सी चालकों का बड़ा धड़ा दोनों यूनियनों से संबंध है। दोनों यूनियनों ने बताया कि परिवहन मंत्री गोपाल राय ने उन्हें मांगे पूरी करने का आश्वासन दिया है। पाकिस्तान से आए अल्पसंख्यक हिंदुओं को भारतीय नागरिकता देने की प्रक्रिया आसान की जाएगी। गृह मंत्रालय के एक अधिकारी ने कहा कि प्रस्ताव में पाकिस्तान के अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को लंबी अवधि का वीजा देकर संपत्ति खरीदने, बैंक खाता खोलने, पैन और आधार संख्या मुहैया कराने पर भी विचार किया जा रहा है।
भारत सरकार ने रविवार को इसकी घोषणा की। प्रस्ताव के अनुसार ऐसे लोगों से बहुत कम फीस लेकर 18 जिलों के डीएम को दो साल की अवधि में नागरिकता देने तक का अधिकार दिया जाएगा। इंडियन तिब्बत बॉर्डर पुलिस ने अपने जवानों को मोबाइल ऐप और सोशल मीडिया, खासकर फेसबुक के इस्तेमाल में सावधानी बरतने की सलाह दी। पाकिस्तान की ओर से स्पाई ऐप के जरिए की जा रही जासूसी की कोशिशों के बीच आईटीबीपी के महानिदेशक ने जवानों को खासकर अनजानी लड़कियों की फ्रेंड रिक्वेस्ट को कबूल नहीं करने को कहा। आईटीबीपी ने बीते दिनों एडवाइजरी जारी कर इस मामले में अहम निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि सीमा और संवेदनशील इलाकों में तैनात सभी यूनिट्स के जवान किसी तरह के मोबाइल ऐप्स का इस्तेमाल ना करें। यूपी में बलिया पहुंचे गोरखपुर से सांसद योगी आदित्यनाथ ने सोनिया गांधी पर हमला बोलते हुए कहा कि देश के विकास के लिए जो पैसा आ रहा है वो रोम से नहीं आया है। वो पैसा देश को रोम से दहेज में नहीं मिला है। ये पैसा देश के बड़े-बड़े चोरों के पॉकेट से निकाला गया है और इसी पैसे से एक मई को बरेली में पीएम मोदी उज्ज्वला योजना की शुरुआत करेंगे। योगी ने कहा कि लोकतंत्र में अल्पसंख्यक शब्द होने ही नहीं चाहिए। अल्पसंख्यक शब्द लोकतंत्र का उपहास है। उन्होंने कहा कि सपा, बसपा और कांग्रेस ने लोकतंत्र का मजाक बनाया है। नेहरू गांधी परिवार के घोर आलोचक बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने अयोध्या विवाद के समाधान की कोशिशों के लिए पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी की तारीफ की। स्वामी ने रविवार को कहा कि कांग्रेस नेता राजीव अगर दोबारा प्रधानमंत्री चुने जाते तो राम मंदिर का निर्माण हो गया होता। उन्होंने कहा कि मैं राजीव गांधी को बहुत अच्छी तरह जानता था। अगर वो दोबारा प्रधानमंत्री बनते तो उन्होंने उसी स्थान पर जहां विवादास्पद बाबरी मस्जिद था, राम मंदिर का निर्माण करा दिया होता। स्वामी ने कहा कि राजीव गांधी ने राम मंदिर के लिए ताला खुलवा दिया था और मंदिर के लिए शिलान्यास कार्यक्रम की अनुमति दे दी थी। शिरडी में साई मंदिर में रिकॉर्ड चढ़ावा की खबर को द्वारका शारदा पीठ के शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती ने दिखावा बताया। उन्होंने कहा कि ट्रस्ट चढ़ावे की जानकारी दे रही है क्योंकि वो बताना चाहती है कि शंकराचार्य के साई की पूजा करने से मना करने का कोई असर नहीं हुआ है। बयान के बाद भी उनके पास अरबों रुपया आ रहा है। शंकराचार्य ने कहा कि ये पैसा गरीब सामान्य तीर्थ यात्रियों का नहीं है, आमतौर पर ये विदेशियों के रुपए हैं। ये बड़ी रकम भारतीयों के धर्म परिवर्तन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये ब्लैक मनी है और वो इसे प्रकाशित कर इसे सफेद करते हैं। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान इंजमाम उल हक ने अफगान टीम के कोच पद से इस्तीफा दे दिया है। इंजमाम को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की चयन समिति का प्रमुख नियुक्त किया गया है। इंतजाम ने अफगान टीम के साथ तय समय से आठ महीने पहले ही करार खत्म किया है। अफगान क्रिकेट बोर्ड ने इस बात की पुष्टि कर दी है। अफगान बोर्ड ने कहा है कि इंजमाम ने राष्ट्रीय जिम्मेदारी को देखते हुए करार खत्म किया है। वो मानते हैं कि इन दिनों पाकिस्तानी क्रिकेट बहुत खराब दौर से गुजर रहा है।
खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।